आप सभी को साल 1989 में आई फिल्म Hello Brother तो याद ही होगी क्योंकि एक जबरदस्ट एक्शन कॉमेडी फैंटेसी ड्रामा फिल्म थी, फिल्म में हमें सल्मान खान और अर्बास खान लीड रोल में नजर आये थे और इनके साथ फीमेल लीड में रानी मुखरजी देखने को मिली थ एसे में अब इस फिल्म के सीक्वल को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। अब आपको बड़े परदे पर नजर आने वाले हैं। बता दें कि अर्हान खान अपने पापा की ही फिल्म में आपको काम करते हुए नजर आने वाले हैं। और सुनने को तो ये भी मिल रहा है कि Hello Brother 2 में अर्बास खान और सल्मान खान बस एक स्पेशल कैमियो में देखने को मिलेंगे जी हाँ, अर्बास खान और सल्मान खान की जगहें इस बार फिल्म में कार्तिक आर्यन नजर आ सकते हैं, वहीं बीटे दिनों एक ऐसा विडियो भी सामने आया था जहां पर कार्तिक आर्यन और सल्मान खान के बीच काफी अच्छी बॉंडिंग भी देखने को मिली थी, जिसे ये खबरे भी सामने आई, सल्मान खान की किसी फिल्म में एक्टर कार्तिक आर्यन भी काम करते हुए नजर आएंगे, लेकिन अब ऐसा कहा जा रह है कि ये फिल्म कोई और नहीं बलकी हलो ब्रदर दो ही होने वाली है, इसका डायरेक्शन एक बार फिर सोहिल खान करने वाले हैं, और इसी फिल्म के जरिये वो एक बार फिर से बड़े पर अपनी एंट्री भी करने वाले हैं, जीहा बतौर डायरेक्टर वो एक बार फिर से नजर आएंगे इस romantic fantasy action फिल्म में जिसमें आपने सल्मान खान, अर्बास खान, रानी मुखरजी को देखा था इस बार एक्ट्रेस के नाम को लेकर काफी ज्यादा suspense बना हुआ है लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि इस फिल्म में खुशी कपूर एज ए लीड एक्टर्स आपको किड्स के साथ और साथ ही कुछ नए कलाकार भी आपको नजर आने वाले हैं अगर बात करें फिल्म की release date की तो कहा जा रहा है कि ये फिल्म अगले साल तक बड़े परदे पर देखने को मिल सकती है और एक बार फिर इस फिल्म का direction करेंगे सोहल खान तो आप सभी एक बार फि के जरूर बताएं बागी और भी ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें